दोस्तो सस्क्राइब करो टेकनिकल सिंग डistle को प्रेस करो इस घंटे को ताकी आप सब से पहले विडियो आइस देक पाए नमस्कार दोस्तो मैंनामरकावसिंग और आप देखेने टेकनिकल सिंग डाली। दोस्तो मैं आप को बताने वाला हूँ कि अगर आपके होम ट्रिटर के इस बोड में अगर सॉर्च रेकिटिंग आजाएगी तो आपस तो कैसे सॉझ आउट कैसे ठीक करोगे दोस्तों सबसे पहले बतारता हूं तो सौट कीट का मतलब दोस्तों यह है कि अगर मांन दीजिए आपका यह मदर बोड़ है ठीक है बार बार आपकी यह अगर कोई रिस्टेंस आगर जल जाते हैं और वह दम काली पढ़ जाते हैं तो आप कैसे उसे सही बहुत बंदे कंशूज हैं बहुत लोगों के यह प्रावलाम फेस करने को मिल रहा है मैं बहुत दिन सुच रहते हैं कि इस पर वीडियो बनाए जाए ज़िए समय नहीं बना पार था आज मैं इस वीडियो को बनाए जा रहा हूं तो आप रहों को सबसे पहले क्या करना आप बताता हूं यह मॉस्वेट है आपका यह प्लैक वाला जो आइसी जासे इसको मॉस्वेट बोलते हैं ठीक है यह एंप्लिफाइब करता है साउंड की जो जब साउंड इसमें आता है तो वह एक लोक्वाल्टी में आता है यह साउंड को एंप्लिफाइब करके उसको उ यह सब रेजिस्टेंस के कलर कोड नहीं कि इस बोर्ट का पूरा फोटो चावाज तरफ से फोटो में ले करके अपने मेरे ब्लॉग है मैं उस ब्लॉग पर अप्लोड कर दूंगा ताकि आगर आप लोगों को देखना हो कि आपके रेजिस्टेंस की क्या वैल्यू है उसके कलर कोड आप वहां से देख सको और उस ऐसलनके साफ से एक आप में बता दूंगा उस एप को जा डरेका करके आप कर सकते होंकि यह का बारी नहीं के इसलंसका ऊजए तो अ lazım कावगा है और नहीं चेंग कर दिखना तो रेकिन मैं आपको यह बता रहता हूं कि अगर आप ड़ी इसाथ हां करोंगे तो यह नहीं कि अभर कालिव होगी है अगर ऐसे कालर कोडंध नुकि दिख़ रहा है आप उसे जेंज कर दी तो चैंज करने पाद तो चालू करें कि आपूर्ट है तो वो डिश्टर्ण्स आपका सही बलाप कि बचे बता रहोओं जहां तक होता है 99 % केस modest में proto है आपका यह resistance और उन आपका का इंस उन प्राइब नदीर सिंपके अन घ्क किर भी है तो अर्ट करते ही इस धुआ अन थो आहिंपने निफ़िके बार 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 चेंज करते रहोगे और यह काला होते रहेगा तो मैं आप उसलाद दूंगा कि जब भी आप रेस्टेंज खरिदना तो एक पीज मत खरिदना कम से कम पांच छे साथ आट ऐसे पीज खरिदना क्यों कि आपको यह सॉट्ट सरकुटिंग का केस है तो इसमें आप कीर है आपका जब ही पर सकता है यहां से वह को सकता यह यहां हिसे ऑफर्मे कग की थे involved की दोस्तों इन सब cases में ये आपको capacitor को check करना होता है क्योंकि ज्यादा तरग cases में capacitor आपके sort जाते हैं और आपके board में sort circuiting बताने लगता है जिसके बेरे से आप पैसान हो जाओगे लेकिन वो sort circuiting दूर नहीं होगा तो इसको चेक करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आपके साइकिट में कहां पर सौर्ट सर्कुटिंग है जैसे कि यह हमारा मल्टी मेटर तो यह दूसरे आता हूं इसको मैं सेट कर लिया है बजर के रेंज पर ठीक है इस पर वन दिख रहा है मैं आपको तो आप लोगों को दिखना चाहिए ना तो दो इसमें करना किया दोस्तों सबसे पहले अगर आपको अगर आपका यह आपका सौर्ट कर रहा है ठीक है तो आप क्या करना है इन तीनों बार को सोल्ट्रिंग से बाहर निकाल देना है बाहर निकालने बार पर एक प्रूप आपको ब्लैक पर रखना है और एक रखना है इस पर आपका ठीक है और इसके बार इस पर रखना है इस पर आपको रखके क्या चेक करना है एक ब्लैक पर और एक ब्लू पर रखके यह कोई भी कर रह सकता है आपको मालम किसे पढ़ेग एक आपका ब्लेक आपके सिंगल distingu के और भाड रहेंगे जो सेम उपलाइगे तो होता यह जो सिंगल की रहेंगके तो होता यह जो सींगल के वायर रहता है वह नागटिव रहता है यह दुनごा पर पॉजिटीव रते हैं अगर फॉट वैर इस सवाहई बास्तु भताईगा इसा और व्यूट यह ने तो च्कितर आप है कि मल्टिमेटर सब्सक्राइब पर लेक्ट अगर बायर पर एकर इस को इसका मतलब कि आगर बीप मारेगा तो बीप मारने का मतलब व्यूट्छेश है में आपका फॉल्ट है बीच वाले सेक्शन में अगर इस पर बीप माला है तो मतलब कि इस वाले पर फॉल्ट है तो आप उसको पीछे जो आपके लाइन गई हुई है आपको दिखाने कोई करता हूं जो यह सब ठीक है तो आपको यहां से आपको ट्रेस करना होगा कि सब्सक्राइब है तो आपको सिर्फ नेगटीव पर रख करके और यहां पर चेक करना है ठीक है भी मेरे में भी पा रहा है भी पाने का रीजन यह है कि अभी ट्रांसफॉर्मर की जो बैंडिंग होती है यहां से इसलिए इसलिए जब भी आप इस लाइन को आपको चेक करना में यहां और चेक करना होगा तो इस वायई को निकाल करके डिये तो फिर आपकी चेक नornay लेगता है तो यह चेक करने के यह ॅचेक करना है अधर ये बड़ा हो सकता है ठीक होतकर दॉकल निहीं करता है तो अगर पर यह दूज्वए जो आपको इंन दोनों को चECK करना है इनकी वायर कहां पर क्या करना है मल्टी मकों करती आप निकाल कि करना है तो हमसा भीब आपको चेक कर रहा हूं थोड़ा जाता हूं यहां मुल्टिमोटर पर देखना दोस्तों यह मैं देखो यह वैलू बढ़ रही है ठीक है आनि कि लो से वैलू हाई पर जाएगी जिसका मतलब कि आपका यह जो कैपसिटर है वह सही है और बीप का साउंड नहीं दे रहा है और अगर उ हो इसका आपका वो ड्यांना ब्न हो जाएगा बीप दना बंद हो जाएगा बीप दना बंद हो जाएगा तो फिसका मतलब utter का ओक है अगर अगर वार माअ करसा और कि बिए साहिए है अ चुछ है वैल्यू आ रही है जा रही है इवी अपर कैपशिटर सई है ने सब्सक्राइब यह बढ़ने मतलब है वैल्यू पने अपका सब्सक्राइब ने अब क्या करना आपका यह आपका उग्यूट आपका इस section में fault रहेगा यह आपका heat होगा तो आपको इन्हों को चेक करना होगा लेकिन इसको भी चेक कर सकते हो तक यहां से fault हो यह भी आपका उसी case में आएगा और यह भी खराब होनेगे कि case में आपका आपको चेक करने का सेम आपका है कि आपको multimeter को इस पर continuity पर रखके इन दोना वायर पर टेच करना है तो value आपकी low से high पर जाने चाहिए अगर नहीं जाएगा तो मतलब कि आपका कहीं न कहीं कुछ ना कुछ खराबी है कि यह नहीं बता रहा है लेकिन बीप की साउंड भी नहीं है ठीक है अगर बीप का साउंड निकल गया तो मतलब कि यह सौट है देखो value आगे चलेगी मतलब सही है यह चोटे लेम दीकत होती है value आगे चल जाती है अगर आपको चेक क्या करना दो तो मैं आपको बतायता हूं फिर से एक बार clear कर देता हूं यार दो वीडियो लंबा जा रहा है वीडियो अभी 9 मिनिट का है और एटिंग करते कर दर 10 मिन हो जाए अटमेटिक तो मैं इस वीडियो को भी रुखूंगा और फिसके बाद नेक्स वीडियो रिकॉर्डिंग करूंगा तो आप इसका नेक्स पार्ट देखना दुस्तों ठीक है तो यह था आपका इस section को trace करने का और नेक्स पार्ट में आपको यह सब trace करने का